Hello everyone, I am Aditya and welcome to BHU Pathshala. एक न्यूज़ चल रही है, एक खबर चल रही है जो कि ट्विटर पे, न्यूज़पेपर्स में हर जगह क्लिपिंग्स बनकर आ रही है। आखिर ये है क्या, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उत्तर प्रदेश चीफ मिनिस्टर्स अभ्युदय योजना, आखिर ये है क्या, इसे कैसे फॉर्म भरना है इसका, आखिर कुल मिलाकर प्रोसेस क्या है, इस वीडियो में हम समझेंगे। देखिए, आपको ये स्क्रीन पे इसका लोगो भी दिख रहा होगा, लोगो भी सरकार ने जारी कर दिया हुआ है। ये इसका लोगो है, आप देख पा रहे होंगे। और इसका फॉर्म भरने का जो प्रक्रिया है वह भी शुरुआत हो गई है। सब चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे, तो आइए चलते हैं बिना देरी के हुए आगे की तरफ। तो उससे पहले देख लेते हैं कि क्या है ये आखिर और किस प्रकार इसका फॉर्म फिलअप करना है। तो आइए आगे चलते हैं। देखिए, अगले स्लाइड में आपको दिख पा रहा होगा, यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी जो गवर्नमेंट है उसने अपने ट्विटर हैंडल पे और कई दिनों से कई न्यूज़पेपर्स में आ रहा है, इसी के साथ साथ ट्विटर हैंडल्स पे आ रहा है कि अभ्युदय योजना आखिर है क्या। तो देखिए, इकहत्तरवें उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर हमारे चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ जी ने एक डिक्लेरेशन दिया था, यानी घोषणा किया था कि हम उत्तर प्रदेश के जो गरीब और निर्बल आय परिवारों के जो बच्चे हैं उनको सिविल सेवा, आईआईटी, नीट, फिर एनडीए, सीडीए जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए हम प्रशिक्षण देंगे। और उसी के क्रम में ये सब जो सिलसिला है वो आगे चल रहा है। ये आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा होगा और तमाम न्यूज़पेपर्स में ऐसे क्लिपिंग्स आ रही हैं। अभ्यु अभ्युदय योजना के लिए पंजीकरण प्रक्रिया आज से, यानी ये कल की क्लिपिंग है। अभी ये जो है मंडल स्तर पर चलेगी, यानी उत्तर प्रदेश में अठारह मंडल हैं वर्तमान में। तो अभी ये जो ये कार्यक्रम है वह मंडल स्तर पर संचालित की जाएगी और तत्पश्चात यानी आने वाले समय में निकट भविष्य में इसको उत्तर प्रदेश के सारे जनपदों में इसे लागू कर दिया जाएगा। ये है क्या, देखिए, इस योजना के तहत जो है विभिन्न परीक्षाओं की, जैसे UPSC संघ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाएं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षाएं, अधीनस्थ सेवा आयोग द्वारा जो परीक्षाएं कराई जाती हैं, उसके बाद आपकी एनटीए द्वारा जो परीक्षाएं कराई जाती हैं, जैसे कि आईआईटी हो गया, नीट हो गया, फिर सीडीएस है, या फिर अन्य जो सेवाएं हैं, मतलब बैंक, एसएससी, बीएड, यानी कि सभी एक तरीके से मैं कहूँ तो प्रतियोगी परीक्षाओं की उत्तर प्रदेश के बच्चों के लिए ये एक प्रशिक्षण दिया जाएगा कि आपको कैसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को, जो आपको प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उसको कैसे फेस करना है। यहाँ पे आपको बिल्कुल एक बेहतर तरीके से आपको एक प्रशिक्षण प्रदान की जाएगी ताकि आप इन परीक्षाओं में बेहतर तरीके से शामिल हो सकें और आप भी कुछ बेहतर कर सकें अपने जीवन में। और देखिए, अगर बात करी जाए कि इसमें शिक्षक कौन होंगे, तो देखिए जो शिक्षक होंगे वह उत्तर प्रदेश के अधिकारी ही होंगे। कुछ बड़े कोचिंग्स का भी इसमें गवर्नमेंट सहारा लेगी, उनसे भी मदद लेगी, फिर उनके मटेरियल्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे आपको, और तमाम तरीके से विभिन्न योजनाएँ सरकार बनाकर इसे संचालित करने की प्रयास करेगी। देखिए, और यह जो है आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा, बसंत पंचमी से शुरू होंगी अभ्युदय कोचिंग में पढ़ाई, यानी कि फॉर्म जो है वह 10 फरवरी से भरा जा रहा है। रात 12 बजे से वो पोर्टल एक्टिव हो गया है। मैं आपको आगे बताऊंगा भी कैसे फॉर्म फिलअप करना है उसका। और इसके संबंध में मैं यही कहूँगा कि अभी ये फॉर्म फिलअप हो रहा है और फॉर्म अगर बहुत ज़्यादा की संख्या में आएगा तो इसमें प्रवेश परीक्षा कराने की संभावनाएं भी बनी हुई हैं। अगर प्रवेश परीक्षा होगा तो उसमें सिलेबस क्या होगा, तो उसमें जनरल एप्टीट्यूड और जनरल नॉलेज के आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। देखिए, सिविल सेवा, नीट, जेई जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की निःशुल्क तैयारी कराने की सरकार की योजना है। पंजीकरण 10 तारीख से है। आईएएस, आईपीएस अधिकारी भी लेंगे क्लास, जैसा कि मैंने आपको बताया। और देखिए, ये जो है ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में होगी पढ़ाई। यहाँ पे यहाँ पे जो सरकार है उसने यह भी सोचा है कि हम यूट्यूब चैनल भी बनाएंगे और साथ ही साथ कुछ फेसबुक और आदि, ताकि इस योजना का प्रचार प्रसार हो सके, उन सब चीज़ों को भी हम बनाएंगे और इसके माध्यम से अपना प्रचार प्रसार करेंगे इस योजना का। अब देखिए, जो हमारे मुख्य सचिव हैं उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी हैं राजेंद्र कुमार तिवारी जी ने इसके संबंध में गवर्नमेंट आर्डर जारी कर दिया है, आदेश जारी कर दिया हुआ है। और इस योजना के तहत जो है, जो उत्तर प्रदेश प्रशासन एवं प्रबंध अकादमी है, Uttar Pradesh academy of administration and management ने जो है क्वेश्चन बैंक और जो आपकी क्विज होगी वह वेबसाइट पर उपलब्ध करा देगी। ठीक है, और भी कोई अपडेट होगा तो आपको समय समय पर मैं अपडेट देता रहूँगा। ये सरकार का एक बहुत ही सराहनीय कदम है। और आगे चलते हैं, अगली साइड में देखते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि एक तरीके से कि गवर्नमेंट ऑफिसर्स की एक तरीके से समाज में कैसी स्थिति है, आप सब जानते हैं, बताने कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं यह यहाँ पे एक चीज़ ये बताना ज़रूरी हो जाएगा यहाँ पे कि जो अफसर्स की रिपोर्ट होगी, जो यहाँ पे समर्पण भाव से एक डेडिकेटेड वे में पढ़ाएंगे, इसमें रुचि लेंगे, इंटरेस्ट जिनका होगा, उनकी जो एक एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट आती है, जिसे हम वार्षिक गोपनीय रिपोर्ट भी कहते हैं, उसमें इसे स्पेशल एंट्री के रूप में दर्ज किया जाएगा, विशिष्ट प्रविष्टि के रूप में इसे दर्ज किया जाएगा कि वो कितने समर्पित भाव से पढ़ा रहे हैं। भाई कुछ कोई अच्छा करेगा तो उसे सरकार जो है प्रोत्साहित करेगी। तो इस तरीके से अधिकारियों को भी प्रोत्साहन मिलेगा और उन्हें भी बहुत ही बेहतर लगेगा कि हम अपने जानकारी को किसी के साथ शेयर कर पा रहे हैं। देखिए, विशेषज्ञों को दिया जाएगा प्रति क्लास एक हज़ार रुपये मानदेय, ये सब बाकी जानकारियाँ हैं। और पढ़ाने वाले अफसरों के एसीआर में दी जाएगी विशिष्ट प्रविष्टि, इसकी मैंने बात की। अभी यहाँ पे है हर ज़िले में शुरू की जाएगी कोचिंग, तो मैंने जैसा कि बताया अभी हाल फिलहाल में ये मंडल लेवल पर संचालित किया जाएगा। जैसा कि आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में अठारह मंडल हैं, तो अभी मंडल स्तर पर इसको संचालित की जाएगी इस कोचिंग को, और तत्पश्चात आने वाले समय में निकट भविष्य में इसे उत्तर प्रदेश के सभी जनपद पर भी लागू कर दिया जाएगा। इस कोचिंग की शुरुआत बसंत पंचमी के दिन 16 फरवरी को होगी और इस योजना का नाम आप सभी जान चुके होंगे, अभ्युदय योजना रखा गया है। ठीक है, अब अगली स्लाइड पे चलते हैं हम।
देखिए यहाँ पे इंग्लिश की भी बात कर लेते हैं। इंग्लिश न्यूज़पेपर्स ने भी इसे कवर किया, जैसे कि ये टाइम्स ऑफ इंडिया की मैंने क्लिपिंग्स ली हुई हैं। यहाँ पे online registration for UP CM's Abhyudaya scheme opens today, ये कल की ही क्लिपिंग है। तो बिल्कुल ही यहाँ लखनऊ का ये पूरा आपको ये खबर दिख रहा होगा। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई। और उसके बाद अब हम चलते हैं कि आखिर कौन से लोग इसे फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो देखिए अभी तक इसमें गवर्नमेंट ने जो है आपको उसका अगर जो गवर्नमेंट ऑर्डर आया है, आदेश आया है, उसको पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जहाँ तक रफली आइडिया है, गरीब और निर-, निर्धन वर्ग की बात की गई है। तो यहाँ पे जो आय है, आपको आय प्रमाण पत्र की भी ज़रूरत पड़ेगी आगे, तो वो सब चीज़ें आप बाद में समझ पाएंगे। लेकिन हाल फिलहाल में यही है कि जैसे कि जो आय वर्ग है आप सब उससे परिचित हैं कि मतलब कितना होना चाहिए। ये छः लाख के आसपास बताया जा रहा है कि उससे कम जो है जिनकी आय है प्रतिवर्ष वो इसमें शामिल हो पाएंगे। तो आगे चलते हैं और देखते हैं कि आखिर किस प्रकार हम, हम इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। सबसे पहले हम किसी भी ब्राउज़र के माध्यम से abhyuday dot U P dot G O V dot in पर विज़िट करेंगे और विज़िट करने के बाद हम यहाँ पर इस इंटरफेस आपको दिखेगा सामने, और इस इंटरफेस के आने के बाद आप यहाँ पे इस वेबसाइट को स्क्रॉल डाउन करेंगे और आप जैसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको यहाँ पे एक दिख भी रहा होगा, पढ़ेगा उत्तर प्रदेश बढ़ेगा उत्तर प्रदेश करके, हर प्रयास, हर संभव प्रयास सफलता की ओर, ये बाकी सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं। यहाँ पे आपको how to Apply करना है, तो आप देखिए ये आपको जो सेक्शन दिख रहा है how to Apply का, यहाँ पे आप देखिए आपको नीचे दिख रहा होगा select exam, examination, fill up form, verify account और गेट कंफर्मेशन। उसके बाद आप रजिस्टर नाउ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप जैसे ही रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा, register to apply for online offline preparatory classes. अब यहाँ पे आपको डिफरेंट एग्जाम्स के आपको सेक्शंस दिख रहे होंगे, जैसे यहाँ पे आपको UPSC दिख रहा है, UPSC, UPPSC prelims, CDS है, यूपीपीएससी, फिर UPSC मेंस है आपका, जेई है, नीट है, फिर यहाँ पे आपका इंटरव्यू है यूपीपीएससी और UPSC का एनडीए के लिए है, और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स। यानी आप जिसमें भी इंटरेस्टेड हैं, आप जिसमें भी इच्छुक हैं, आप उसमें अपनी रजिस्ट्रेशन जो है वो करा सकते हैं। अब देखिए इसके बाद हम क्या, हमारा प्रोसेस क्या होगा, जिस पे भी हम क्लिक करेंगे जिसमें हम इंटरेस्टेड हैं, उसके बाद हमको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब ये इंटरफेस पे हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशंस लिखने हैं, नेम हो गया, ईमेल हो गया आपका, फिर फ़ोन नंबर, और उसमें डिवीज़न आपको सेलेक्ट करना है कि आप मतलब कौन सी डिवीज़न से आते हैं, जैसे कि मंडल जो है आपका। और उसके बाद आपको अपनी क्वालिफिकेशन इसमें सेलेक्ट करनी है कि आप पोस्ट ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएशन है या फिर क्या है। जैसे मैंने यहाँ पे यूपीपीएससी के लिए इस पर क्लिक किया हुआ था। आप एनडीए के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आपकी ट्वेल्थ की होगी, मतलब कि ऐसा ही करके जो क्वालिफिकेशंस हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। ठीक है, फिर आगे चलते हैं और यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद एड्रेस होगा, फिर आप उसको सबमिट कर देंगे लास्ट में। आप जैसे ही लास्ट में सबमिट करेंगे उसके बाद जो है ये सा, सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी और इस प्रकार अपना ये पूरा आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे।
तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे फॉर्म फिलअप करना है, क्या करना है, और साथ ही साथ इसका मोबाइल ऐप भी बनाया जाएगा। ऐसा भी सरकार जो है वो चाह रही है, सरकार की इच्छा है कि इसका जो मोबाइल ऐप भी बनाया जाए ताकि आगे जो ऑनलाइन चीज़ें को संचालित करनी है उसमें बहुत ही आसानी हो। तो मुझे उम्मीद है आप सब इसमें ज़रूर हिस्सा लेंगे। आप फॉर्म फिलअप करिए, हो सकता है अगर प्रवेश परीक्षा भी कराई जाएगी तो आप उस प्रवेश परीक्षा में भी बैठिए और अपना आकलन करिए आप कहाँ तक हैं और मतलब आपकी क्या स्थिति है, आप इसमें इच्छुक हैं अगर तो। तो बस यही थी। I hope आप सबको चीज़ें समझ में आई होंगी और इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो, आपको जानकारी समझ में आई हो तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए ताकि इस योजना का जो भी वंचित वर्ग है या फिर जो भी इसके इच्छुक हैं या फिर जिनको इसकी बहुत ही ज़रूरत है उन तक यह ये वीडियो पहुंच पाए और उनको इस योजना का पूरा पूरा ज्ञान हो पाए और इसमें वो पार्टिसिपेट करके कुछ अपने जीवन में बेहतर कर सकें और हमारे समाज के लिए कुछ बेहतर कर सकें। तो इसी के साथ साथ लास्ट में यही कहूँगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी के साथ साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।